Hello everyone, this is Ritu. आज हम करेंगे chapter number seven of class ninth, exercise 7.2, question number six. Question number six में हमारे पास क्या गिवन है, एक ट्रायंगल है A B C. A B C आपके पास एक ट्रायंगल है जो कि एक आइसोसेलेस ट्रायंगल इन्होंने दे रखी है, जिसके अंदर A B is equal to A C. Okay, इन्होंने क्या जो साइड है, जो ए बी हमारे पास साइड है, इन्होंने क्या किया, वो फर्दर प्रोड्यूस कर दिया, उसको फर्दर बढ़ा दिया, जो जाके डी पॉइंट से मिल रही है, सच डेट जो ए बी है वो इक्वल है ए डी के। सपोज ये थ्री है तो ये भी कितनी होगी, थ्री होगी। Show that angle A C B C D, जो ये वाला एंगल है वो क्या बताना है हमने, वो किसके इक्वल है, राइट एंगल के इक्वल है। ओके, अब जो हमारे पास गिवन है हम सबसे पहले वही लिख लेते हैं। Given that triangle A B C एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ये वाली ट्रायंगल आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसमें A B is equal to A C है, और क्या गिवन है, A D is equal to A B. अब A B is equal to A C है, A D is equal to A B है, ये क्या इम्प्लाइज करता है, A C is equal to A D होगा, क्योंकि ए बी इसके इक्वल भी है, ए बी इसके इक्वल भी है, कि ये दोनों भी इक्वल हो गए। इक्वेशन नंबर वन नाम दे दो इसको। ओके, अब देखो हमें इस ट्रायंगल, अगर हम ये ट्रायंगल लेते हैं, in triangle, in triangle A B C we have A B is equal to A C. अगर A B is equal to A C है, इसका मतलब क्या हुआ है, angle B is equal to, अगर हम इसको सपोज हम इसको नाम दे देते हैं एंगल वन और इसको नाम दे देते हैं एंगल टू, ये हमारा एंगल वन है और ये एंगल टू है। अब ये दोनों साइड इक्वल है, तो इस साइड के जो अपोजिट में एंगल बनता है वो और इस साइड के अपोजिट में जो एंगल बनता है, दोनों क्या होंगे, इक्वल। अगर ये दोनों साइड इक्वल है तो angle B is equal to angle one, reason लिख देंगे, angle, angles opposite to equal sides के अपोजिट एंगल बन रहे हैं वो है, इक्वल साइड्स के अपोजिट एंगल बन रहे हैं वो इक्वल होंगे। Okay, that is equation number two. In triangle, अब दूसरी ट्रायंगल ले लेते हैं। अब हम ट्रायंगल ले लेते हैं कौन से वाली, ये वाली। In triangle A B C, A D C, आप ट्रायंगल ले लो, in triangle A C D, A C D या ए डी सी कुछ भी लिख लो। A C D we have A C is equal to A D by equation one, ये रहा इक्वेशन वन। हमें था A B is equal to A C है तो A D A B A D के इक्वल है तो दोनों इक्वल होंगे। अब दो साइड इक्वल होने का मतलब एंगल ये वाला और ये वाला दोनों इक्वल होंगे, means angle D is equal to angle two. हमने नाम रखा हुआ इसका two. Okay, equation number three. Now by adding equation number two and three we have equation number two और थ्री को हम ऐड कर देंगे, लेफ्ट को लेफ्ट से राइट को राइट से। Angle B plus angle D is equal to angle one plus angle two. अब एंगल वन और एंगल टू को अगर आप ऐड करते हो ये पूरा एंगल बन जाएगा, which is equal to angle B plus angle D is equal to पूरा एंगल क्या बनेगा, angle B C D, angle B C D यही बनेगा इक्वेशन नंबर फोर। ओके, ठीक है। अब हम एक, अब हम ये पूरी ट्रायंगल ले लेते हैं, ट्रायंगल बी सी डी। हमें ये एंगल नाइन्टी का प्रूव कराना है, हम पूरी ट्रायंगल ले लेते हैं, ट्रायंगल बी सी डी। अब देखो हम क्या कर रहे हैं, पूरी ट्रायंगल ले लेते हैं। In triangle B C D we have, अब आपको एक एंगल प्रॉपर्टी पता होगा, एंगल सम प्रॉपर्टी। एक एंगल जो एक ट्रायंगल होती है उसके जितने भी एंगल होते हैं वो किसके इक्वल होते हैं, वन एटी के। वही लगा देंगे angle by angle sum property of triangle. आपके पास यहाँ से angle B plus angle D plus angle B और एंगल डी प्लस एंगल ये वाला angle, angle B C D is equal to one eighty. अगर हम इक्वेशन फोर से देखें, ये तो किसके इक्वल है, बी सी डी के। Equation number four, angle B और डी को अगर ऐड कर रहे हो तो एंगल कौन सा आ रहा है, बी सी डी। वहाँ पे इसकी वैल्यू पुट कर लेंगे, angle B C D plus angle B C D is equal to one eighty, ये लिख देंगे by four, equation number four. Two B C D B C D is equal to two B C D, angle one eighty degree, angle B C D is equal to one eighty by two. This implies angle B C D is equal to ninety degree. यही हमें क्या प्रूव कराना था। ओके, गिवन क्या था सबसे पहले देख लेते हो एक बार फिर से। क्या है, आपके पास एक ट्रायंगल थी, आइसोसेलेस ट्रायंगल थी, उसकी दो साइड है ए बी और बी सी इक्वल थी। इन्होंने कहा है कि जो ए बी को हमने फर्दर प्रोड्यूस कर दिया वो डी तक, ठीक है, और कैसे किया कि A D is equal to A B के इक्वल है। अगर ए डी ए बी के इक्वल है और A D A B C और बी सी ए डी के इक्वल है और बी सी ए सी के इक्वल है, मतलब ये दोनों भी इक्वल हुए। फिर हमने क्या आइसोसेलेस में जो हमने थ्योरम की थी वही हमने यहाँ पे यूज़ की थी। उस थ्योरम में क्या था, अगर दो साइड इक्वल है तो उनके अपोजिट एंगल भी इक्वल होते हैं। हमने पहले ये ट्रायंगल ले ली, इस ट्रायंगल में A B is equal to A C means ये दोनों एंगल इक्वल होंगे, इसको हमने एंगल वन नाम दे दिया, इसको टू नाम दे दिया। ऐसे फिर हमने ये वाली ट्रायंगल ले ली, इस वाले ट्रायंगल में ये इस वाली साइड इस साइड के इक्वल है, मीन्स ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों क्या होंगे इक्वल, हमने वही लिख लिया। उसके बाद हमने इक्वेशन टू और थ्री को ऐड कर दिया, लेफ्ट को लेफ्ट से राइट को राइट से। हमारे पास क्या आया है, अब एंगल वन और टू को ऐड करेंगे पूरा एंगल बनेगा, बी सी डी एंगल बनेगा, वही हमने नाम लिख लिया। Angle B plus angle D is equal to किसके इक्वल आया, angle B C D. Okay, ये यहाँ तक हमारा इक्वेशन नंबर फोर तक हो गया। उसके बाद इन्होंने हमने क्या किया, हमने ये पूरी ट्रायंगल ले ली, पूरी ट्रायंगल क्योंकि हमें ये एंगल दिखाना था 90 के इक्वल, हम क्या करते हैं पूरी ट्रायंगल ही ले लेते हैं और उसमें क्या करते हैं हम एंगल सम प्रॉपर्टी लगा लेते हैं। किसी भी ट्रायंगल के जो एंगल्स होते हैं उनका पूरे का सम कितना होता है 180, हमने वो सब एंगल लिख लिया, एंगल ये angle B plus angle D plus angle B C D, ये वाला एंगल। ओके, बट इक्वेशन फोर से हमारे पास क्या आ रहा है, एंगल बी और angle D is equal to angle B C D, वही हमने वैल्यू पुट कर ली। अब angle B C D plus angle B C D, two angle B C D is equal to one eighty. अब ये टू है इधर जाके डिवाइड हो जाएगा और ये क्या आ जाएगा हमारे पास 90 डिग्री। यही हमने प्रूव कराना था। आई होप आप सबके समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।